नहीं हम धिखो सबता पहला पर मुद्धा दिख्या यह डिकाएं गीरा है ना को को यह क्या कुंदा शोड़ा दिखाएंगे जब फीर से करने के बाद इसकी करना कंट डेर्व करके लग-अलग निकाल लेड़ें त्ह sitten की मात्रा में चाफ़ आपो लेना है जितना कि आप चक कर सकते हो वर नियर के साथ है यह देखो एसे कटिंग करके मतलब बार बार कटिंग करके इतना ही चावड लेओ जितना आप चेक कर सकते हो इसी तरह से बार बार कटिंग करने के बाद चावड बार निकालते रहे ना बाकी मतलब जितना आप ले सकते हो कर सकते हो तो ना ले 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 ना जैसे कि हमारा लास्ट में मतलब हमने कटिंग वेनन में लगाए הגूरखा कुछ पर यात उसके बारें लगाma कर हैं यह दे खो बसा तो लाघन दिखावाँ सब्सक् Sati आपने देख वरनेर के साथ लाड कैसे राइस की लैंथ ड्रम सक्ते करते लो के दिखा रहे हैं आपको तो यह वर 리यर यह देखो, वर्नियर से एक आठ से उठा रहे हैं, थोड़े चलिए टाइम लग रहा है, यह देखो वर्नियर से एक ग्रेन उठा लिया, इस ग्रेन को चेक परोप, कितने अमेम का है यह लमबाई में, यह देखो, जैसे यह चेक कर लिया हमने 6-5 का है, 6-5 को उसमें कैलकूले के बाले कृटर में इसको इह देखो इस तर यह को आफ गारे हैं क्वेसे उनल sprite हुआ है कि अयह है आपit को देखो एक चैलकुलेटर में पुलस करते रहते कि इसको प wrench करें कि देखो तोटल ऐसे ही मतलब जितने भी ग्रेन आपने करने ऐसे करते रहो इसी तरह से अपना आप टोटल जब ग्रेन हो जेंगे पूरे तो उसके बाद लास्ट में पूरी आवरेज निकल जेगी वो पूरा कुछ आपको निकाल लगे दिखाएंगे यही ऐसे चेक करते रही हो आप कोई भी दिक्कत हो लैब से रिलेटिव कोई भी आपका स्वाल हो आप हमसे पूछ सकते हो कमेंट के मैद्य हमसे यह आपको मोटा मोटा सा लैब करके दिखा रहे हैं अभी प्रोपर लैब आपको बाद में बिल्कुल दिखाएंगे कैसे अवरेज निकली कितना मतलब कितने ग्रेन हमने टोटल उठाए और उनकी क्या एवरेज रिस्टो आई है और कितनी लैंथ आई है और कितनी लैंथ होने ची यह प्यार चोदागी सारा कुछ आपको प्रोपरस तरीके से समझाये जाएगा अभी आपको पहले एक लैब का तरीका दिखा रहे हैं यह देखो कि जो टोटल जोड आया है हमारा एक सोचू एतर नोशोड ताड़ी 174948 यह देख लो चैक कर लो अभी आपको दिखाएंगे सबसे पहले का क्या प्रोसीजर सबसे पहले तो आप इदर यह देखो यह चैक फॉरवर्ड का बटन है इसको आप चैक करो कि कोई ग्रेन आपका गल्थ तो नहीं हो चुका है यहां पर अगर कोई गल्थ लग रहा है तो उसको आप ठीक करो यह देखो दिखाएंगे आपको यहां से चैक कर लो एक से स्टार्ट हो जो एक दो तीन च्यार पांट छे साथ आठ मौन तस ग्यारा वारा तीरा छोगा किमरा सूरा सत्रा तारा इसी तरह से आप सारे ग्रेंट चैक करते रहा ना यह दिखाएंगे आपको यह देखो साथी हो हमने पूरे ग्रेंट चैक कर लिए इसलिए करना पड़ता है ताकि कोई भी बीच में खाली ना रहे गया हो अगर खाली रहेगा तो आपकी यह मतलब आवरेज है जो वह पर्षे लिए तो ने चुट गया और कोई गल्थ तो ने टाइप हो गया इसलिए चैक करना पड़ता है अब आप दिखाते हैं आपको इसके आवरेज कैसे निकलती है इसको हम बाग कर देते हैं यह यहां से बाग उदर आ उपर आ गया हो बाग का निशान ने देख लिए बाग 257 अब इसको ब्रयापर कर देते हैं पर्षेंटेज कर लिए पर्यापर कर लो एकी बात है इस पर्षेंटेज कर देते हैं इंदे कोई आया हमारी 680 पुलस की लांट आगिया वही देख लो 680 पुलस की लांट आगिया है मतलब ठीक है चलने वाड़ी है वैसे तो 650 लेकिन 680 भी ठीक है क्योंकि शिल्ले की लैंट लगबग इतनी आती है 685 करने के लिए थोड़ा हा सेकिन और ज्यादा निकालना पड़ेगा वहां सो टैक्स में अपना सैटिन थोड़ी टाइट करनी पड़ेगी वैसे लैंट चलने वाड़ी है ठीक है और सात्यों लैब से लेटिव अगर आपको कोई भी जानकारी लेनी है तो हमारे कोमाइंट बोक्स में मैसी छोड़ दियो आपका रिपलाई किया जाएगा धन्यवाद